नमस्ते मैं आज लेके आया है आपके लिए 850 स्क्रेट के अंदर टू बेटरूम टू किचेन डाइनिंग लिविंग एक बेलकोनी के साथ एक अच्छा सा प्लैन ठीक है तो देखिए जो एंटरेंस में एंटरेंस सिधा से रहेगा एंटरेंस में एक बेलकोनी रहेगा ठीक है साइज है 13.5 feet by 10 feet ठीक है उसके पास एक स्ट्यार के से उसके बाद आप इधास से एंटरेंस करके लिविंग रूम में पहुंचेंगे लिविंग लिविंग रूम जो है साइज है आपका 14 feet by 9.5 feet लिविंग रूम के साथ ही एक डोर रहेगा डोर के पास ही आपका डाइनिं रूम के साथ ही डाइनिंग रूम यहीं पर है 12 feet by 8 feet का है इसके साथ एक कॉमन टाइलेट भी है 4.5 feet by 7.5 feet का है ठीक है ना उसके बाद देखिए दो साइड में दो बेडरूम है जिसके साइज है 10 feet by 10 feet इधर भी 10 feet by 10 feet और यह वाला चो टाइलेट है 4 feet by 6.5 feet का यह यह रूम के साथ एटाच रहेगा ठीक है ना तो यह एक फैमिली के लिए बना हुआ है ग्राउंड फ्लॉर है ग्राउंड फ्लॉर फास्ट फ्लॉर प्लान सेमी है एक्चुली दो फैमिली फारपस उस परपस में आपका यह बना हुआ है तो यह है अजका प्लान है तो यह पर आपका टुटल जो प्लॉर्ट एरिया है आपका 13.36 feet का है और 26.1 feet का है अंदर यह 850 square feet वाला तू भी एच के का एक ग्राउंड फ्लॉर फ्लॉर फ्लैन है देखे फास्ट फ्लॉर में आप आएंगे तो सेमी है देखे बैलकुनी पर साइज भी सेमी है उसके बाद लिविंग है मतला फ्लॉर में जो मिलेगा आपको सेकेंड फ्लॉर में भी सेम मि इसके सकते हैं अब लाउंड फ्लॉर में फैमिली और फास्ट फ्लॉर में फैमिली आराम से उसकर सकते हैं ठीक है ना तो इसका जो 3D है 3D में आपका कैसे लगएगा मैं एक बाद देखा देता हूं आप लोगों ठीक है ना देखिए यह जो है यह आपका फ्रॉंट टेलिवेशन है ठीक है ना आप दिखरेए फ्रॉंट टेलिवेशन है इधा से इंटरेंस है इंटरेंसर के इधार आपका लिविंग में जाने के लिए रूम है उसके बाद अंदर में बाहर से आपका ऐसा ही दिखेगा सीरी आपका बाहर से है एक्चुली दो फेमिली के लिए है मतलब एक पुड़ा सेफाइट सेफाइट करके वह जो आपका फैमिली है वह जा सकते है अपवर में ठीक है ना तो यह है आपका फॉन डेलिवेशन है मैं इसको चारा तरफ घु साइड हो गया है तो यह आपका बैक साइड हो गया है और कि देख लिए टुटाल आपका चारा तरफ का मैं देखा देता हूं कि इस से लगेगा कालर जो है आप देखिए बाहर में जो बैलकुनी है वही पर फ्लॉड में टुटाली टाइल से अंदर में भी है और आपका फ्रॉंट में जो वल है वल में पुरा स्टोन लगा हुआ है ठीक है ना और बाहर का साइड में जो वल का कलर है वहाँ आप अपने चैस्ट में आपूस कर सकते हैं टीकान ना और स्टियार केमें जो है देखिए जो है जो है है हंड्रार बना हुआ यह हेंड्र ऍेर के साथ अपका घ्रास में मिलेगा ठीक है ना ग्लास में दिया हुआ है जो आपका हैंडल है टुटली ग्लास है कि देख सकते हो पुरा टाइल के साथ यह लगा हुआ है एक छोड़ा सा सिंपिल डिजाइन बना हूं बनाया हूं है ठीक है नहीं तो यह है आज का वीडियो है तो किसे लगा है आप जुरूर कमेंट करके बताएंगे और मेरा चैनल पर आप नाय है तो जुरूर मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और सेया लाइक जुरूर कर दिजेगा थैंक यू